और कैसे हो आप सब? मैं आ चुका हूँ COD MOBILE की एक और नई वीडियो के साथ। New Seasonal Event आ चुका है और मिशन है Earn Avenger Medal in multiplayer matches ten time. Next है Earn Kingslayer Medal in multiplayer matches five time. कैसे आप इन दोनों मेडल्स को ले सकते हो वो बताने के लिए हमें जाना पड़ेगा गेम प्ले पर। तो चलते हैं गेम प्ले पर और वहां पर आपको दिखाते हैं कैसे आप एवेंजर और Kingslayer Medal को ले सकते हो। तो चलते हैं गेम प्ले पर। पहले बात करते हैं एवेंजर मेडल की। एवेंजर मेडल आपको तब मिलेगा जब आप उस एनिमी को किल करोगे जिसने कुछ सेकंड पहले ही आपके टीममेट को किल किया है। ये है एवेंजर मेडल, आप देख सकते हो। कुछ सेकंड पहले जिस एनिमी ने आपके टीममेट को किल किया है उसको किल करने पर मिलेगा आपको एवेंजर मेडल। यहाँ पर भी हमें एक मिल चुका है। ऐसे आपको मिलेगा एवेंजर मेडल। बहुत ही सिंपल है। और अब बात करते हैं Kingslayer Medal की। Kingslayer Medal लेने के लिए आपको एनिमी टीम के उस प्लेयर को किल करना होगा जिस प्लेयर के सबसे ज़्यादा किल्स हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ इस प्लेयर के सबसे ज़्यादा किल्स हैं। जैसे ही मैं इसको किल करूँगा आप देख सकते हो हमें Kingslayer Medal मिल चुका है। ऐसे आपको करना है, उस प्लेयर को किल करना है एनिमी टीम के जिसका स्कोर ज़्यादा होगा, तभी आपको Kingslayer Medal मिलेगा। बहुत ही सिंपल है, जल्दी से कंप्लीट कर लेना। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पर। Okay bye.